सब्सक्राइब दोस्तों हो आप सभी ठीक होंगे आज का जो हमारा टोकिक है वो होने जा रहा है कि जो अब हम कोई भी टोई ब्रीड लेके आते हैं घर पे तो हम उसे फीट में क्या दें क्योंकि हमारे आगे सबसे बड़ी प्रोल्म जेही आती है सबसे पहले हमें फीडिंग है जो ध्यान में रखने बाड़ी होती है तो चलो दोस्तों आज की वीडियो स्टाट करते हैं यह वह चीज़ी है जिनकी हमें जरूरत है जो जो हमें चाहिए यह है N&D कंपणी का पपी स्टाटर जिस सबसे बड़ी स्टाटर है मतलब बच्चों के लिए सबसे अच्छा र होती है जो बच्चे को आईरेन की कमी नहीं नहीं होने देता है रिचिन आयर्ण होता है इसमें आईरेन की मतर वह ज़्यादा होती माद को दूर्द की कमी यह भच्यानी करके देता है कि तो हम आज भी ने कंपनी की पपी सटार रहे न ballet प्रसेंटेश में प्रोटीन है दिखाया गया है पपी की वेट का इसाफ से एज के साफ से उसकी फीड की इतनी होनी चाहिए यह फीड हम लेंगे और इसे अच्छे से ग्रैंड कर लेंगे बिल्कुल बढूरीक हो जबाए नहीं तांक पपी को नौन करना उसके बाद देख लेना का अच्छे से बरीक हो हम यह फीड का और एक ही चमज लेंगे हम जो सएर लेकाँ उसका और उसके बाद थोड़ा सा इसमें पाणी आड़ करेंगे पाणी आड़ करेंगे वो जी की तरह त्यार जो भी कोई टोई व्रीड है उसके लिए इतनी भीड बहुत है कि दिन में हम दो जा तीन वार वैश्ट कर सकते हैं बच्छी तो इतनी फीड से ही इतनी फीड उसके लिए काफी रहती है एक रुक्वेस्ट है और दोस्तों प्लीज हमारा चैनल जुरूर सब्सक्राइब करना और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो जो जो हमारे ये प्रोडक्ट हमने आपको दिखा रहे हैं इनका लिंक डिस्क्रेप्शन में दिया गया है आप वहां से जाके चेक कर सकते हो आपको कर दो कर दो गोगर शोया है इनका समय में पॉाणन है यदलोग पहाई हैं झाल में कम्वड़्या बहने है झाल झाल